जे स्री कृष्णा राधे राधे हलदी सौभागी की वस्तु तो है लेकिन इसका तांतरिक प्रयोग भी होता है और हलदी का पौधा अगर मिल जाए तो अब आप सोचेंगे हलदी का पौधा कहा मिलेगा देखें हलदी का पौधा बहुत सुम्माना जाता है कहा जाता है जिस घर में ये पौदा होता है उस घर में बड़े से बड़े तांत्री की तांत्री क्रियाएं फैल हो जाती है यानि वो कर ही नहीं सकता उसका पुस्प का तांत्रोक्त प्रियोग तो ये प्रियोग बहुत ही दुरलब और खास है इस प्रियोग को करने से आपके जीवन की बहुत सारे मुश्किलें समाप्त हो जाएगी लेकिन हल्दी भी तीन तरह का होता है काली हल्दी पीली हल्दी और औरेंज यानि नारंगी हल्दी तो पीली हल्दी का संबंद देव गुरू से है काली हल्दी सनिदेव से संबंद रखता है और औरेंज यानि की जो न हल्दि का कुष्प है वह आपको जीवन की हर परसानियों से आपको मुक्ति दिला सकता है आपके गहले करेगा औरसी जान nego काम नव को भी पुर्ण करेगा कि अगर आपके जीवन में आपको भुष्ण मुस्किले हैं जंढे हैं रहत ही नहीं मिलती एक आती है टेंशन उसको समापत करते करतें उससे पीछा चुलाते चुलाते दूसरी आजिर कई बार ऐसा हो जाता है कि एक परिशानी से आप भार पुरी तरब निकले नहीं कि दूसरी परिशानी सरपे सवार और ऐसा सिर्फ ग्रहों के चाल के कारण होता है तो उन से राहत दिलाने के लिए एक चोटा सा प्रियोग हम बताएंगे क्योंकि ग्रह की सांती के लिए हमारे बनस्पती में बहुत सारे उपाय चुपे हैं लेकिन अगर आप यह उपाय करते हैं तो सबसे पहले तो आपको एक चोटा सा प्रियोग करना है देखिए वैसे तो हल्दी का पौधा आपके अगर आप सहर में रहते हैं तो मुष्की ले थोड़ा मिलना तो ऐसे में आप कच्छी हल्दी मार्केट में मिल जाएगी उसमें पौधा लगा होता है लाकि आप अपनी गमले में लगा दें वह पौधा लग जाएगा उससे पुस्प भी निकलेगा और हल्दी का पौधा घर में लगाना बुरा नहीं होता है अच्छा होता है क्योंकि हल्दी के पौधे कुछ ऐसे पौधे हैं जो घर में जरूर लगाना चाहिए इसलिए हम आपको कहते हैं कि अधरक का भी लगा है क्योंकि इससे क्या होता है निगेटिवटी को दूर करता है दूर भगाता है पौधा N Gerecht Day कि पुस्प की पुस्प ऑफ एक काहरा पॉधा निकलए दुसरी सफेध संटर hoop fair पॉधा में असकर कि पुस्प निकले rain कि तरह होता है क्योंकि तुलसी मालक्षमी से समंद्ध रखता है तो हल्दी का पौधा गुरू से और यह दोनों पौधा जिसके घर में होता है उस घर की खुजियों को किसी के नजरी नहीं लग सकती तो यह चमतकारी पौधा आपके स्वास्त के लिए भी उतना हीप हल्दी का पौधा लगाने से पहला तो आपका भ्रस्पती मजबूत होता है बिवाह में आ रही बाधाएं खुद बखुद दूर होती है और आपके घर में अगर लंबे समय से कोई सुमंगल कारे नहीं हो पा रहे है यानि आप जैसे लाइफ है वैसे एक ही धर्रे पर चल कुछ अलग नहीं हो पा रहा जीवन में तब यह हल्दी का पौधा लगा देने से उसमें पुस्प निकल जाने से आपके जीवन की समस्त समस्याएं समाप्त हो जाती है नकात्मक उर्जा प्रवाह घर में प्रवेस नहीं करती तो हल्दी का पौधा जरू लगा है लेकिन ए तो हल्दी का पुस्प है उसका हम आपको खास प्रियोग बताते हैं हल्दी का पुस्प के तरह ही अनार के पुस्प का भी प्रियोग होता है तांत्रिक प्रियोग उसके बारे में अगले वीडियो में बताएंगे लेकिन जानते हैं हल्दी का पुस्प का प्रियोग आप एक क और ले जाकर किसी भी नदी तालाब में दोनों हाथों से प्रबाहित कर दे अपने जीवन की मुश्किल समस्या परिसानी बोलते हुए और बोलकर देखिए वैसे तो बोलकर आप पीछे मुड़कर मत देखिएगा और घर चले आए एक तो आपकी जीवन की मुश्किले समाप् मुश्किले सिर्वात करें लेकिन जैगी है में पर इस जाते हैं होगे और चीवनर के आप आपको मार्केट में भी जाए गादर आपको प्रोक तो प्रीयों कर शेने पने प्रियों पर thank you अबड़े